दोस्तों, हमने हेडर में ये लोगो और नेविगेशन के लिए टेम्पलेट को अपडेट कर चुके थे। अब हम हमारी जो पेज फ्रंट टीपीएल फाइल है, टेम्पलेट जो डिज़ाइन कर रहे हैं, उसमें बारी हमारे इस बैनर सेक्शन की है या हीरो सेक्शन, कुछ भी इसको बोल सकते हैं। तो इसके लिए हमने जो रीज़न है वो बना के रखा है। ये हम कॉन्फ़िग ब्लॉक करेंगे तो हमको ये रीज़न दिख जाएगा। तो अब हम इसको डिज़ाइन करते हैं। ये ऊपर का जो हेडर है वो हमारे डिज़ाइन हो गया है। अब हम जो डिज़ाइन कर रहे हैं वो ये बैनर हो। तो चलिए अपन चलते हैं हमारी पेज फ्रंट डॉट ओपीएल के। अब ये देख रहे हैं मैंने ये फाइल ओपन कर ली है page front dot H T M L. अब मुझे इसके नीचे यहाँ पे वो रीजन प्रिंट करना है जिससे कि बैनर आएगा। अब बैनर किससे आएगा तो उसके लिए हमने जो इन्फो फाइल बनाई है, इन्फो फाइल में हमने हेडर नाम दिया है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर हेडर रीजन को प्रिंट करना होगा जिससे ये जो बैनर है ये फ्रंट पेज पे दिखाई देगा। अब देख रहे हो यहाँ पे रीजन में हेडर आ रहा है। तो अब मैं इसके लिए कोड लिखता हूँ रीजन को प्रिंट करने के लिए। तो ये मैंने डबल स्पेस दिया। डबल स्पेस देने के बाद मैं यहाँ मैं लिखता हूँ डिव, और डिव डॉट मुझे यहाँ पे क्लास देनी है, तो मैंने क्लास को हीरो ही नाम दे दिया, ठीक है। ये हो गई क्लास। अब यहाँ पर मुझे प्रिंट करना है एक डिव और इसके अंदर मैं लिखता हूं तो डिव और इसके अंदर मुझे क्लास देनी है। आ, क्लास जो है, सॉरी डिव डॉट क्लास मुझे देना है कंटेनर, है ना। तो मैं एक यहाँ पे कंटेनर क्लास दे देता हूँ डिव से, ठीक है। अब ये हो गया। अब यहाँ पर मुझे इसके अंदर प्रिंट करना है पेज डॉट हेडर, क्योंकि मैंने यहाँ पे हेडर ले रखा। तो ये देख रहे हैं आप, ये चीज यहाँ पे प्रिंट होगी और यहाँ से मैं दो स्पेस दे देता हूँ। ये, ये जो है मेरा सेक्शन, ये वाला पर्टिकुलर जो सेक्शन है, यहाँ मैं लिख देता हूँ कि ये मैं किस लिए बना रहा हूँ। तो मैंने ये दिया दिया, ये हो गया मेरा हीरो सेक्शन, ठीक है। ये हीरो सेक्शन के लिए हो गया, ये जो है वो लोगो के लिए हो गया, और ये जो है वो नेविगेशन के लिए हो गया। तो मैं यहाँ पे भी ये लिख देता हूँ। तो मैंने क्या किया, ये यहाँ पे ये जो है इसको मैंने लिख दिया लोगो सेक्शन, ठीक है। इससे यहाँ लोगो प्रिंट हो जाएगा। और ये वाला जो सेम है स्टेटमेंट वो मैंने दे दिया, आ, क्या बोलते हैं अपने इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। तो ये लोगो सेक्शन हो गया मेरा, और ये ये लोगो सेक्शन यहाँ से यहाँ तक लोगो सेक्शन हुआ और ये मीनू सेक्शन हुआ, इसको मैं नेविगेशन सेक्शन हुआ और ये मेरा हीरो सेक्शन हुआ। तो इस तरीके से ये हेडर हमारा बन गया है। हेडर के अंदर दो पार्ट है, लेफ्ट साइड में लोगो, राइट साइड में नेविगेशन और उसके बाद में हीरो सेक्शन। तो हीरो सेक्शन जो है हमारा वो फुल विड्थ पे ये पूरा बैनर आ रहा है। तो ये जो पूरा बैनर है वो आ, हम अब इस आ, को css से मेंटेन करेंगे और वो css के लिए मैंने क्लास लगाई है हीरो और कंटेनर। तो अब यहाँ पे हमारी जो css फाइल है वो मैनेज करेगी इसका लुक आगे जो दिखाई दे रहा है लुक एंड फील में। Thank you.